असलाम अलेकुम आज हम आपकी खितनत में पेश हुए हैं इम्रान सीरिस के नावल हौड इजंसी के तीसरे हिसे के साथ जो के भरपूर तंजो मज़ा फाइटिंग और सिस्पेंस से भरपूर है वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सबसे गुजारिश है कि उर्दू मुझे ऐसा लग रहा है कि जैसे हमें जान बूचकर किसी गेम में फसाया जा रहा हो हरिश ने जवाब दिया कैसी गेम में कुछ समझा नहीं करना फ्रीदी ने हैरत बरे लहज़े में कहा मैंने सेट आसिम की रहाइजगा में जाकर तहकीर की है सेट आसिम की रहाजगा में स कैप्टन हमीत हेरानी से उसके तरफ देख रहे थे कर्णफरीदी कैप्टन हमीत को जिस काम के लिए भीज़ रहा था वह काम हरीष ने पूरा कर लिया था इस लिए आप OnePlus Salp पर बैट गया था तफसीर से बताओ क्या गेम खेली गई है करना फ्रीदी ने उसकी तरफ गौर से देखते हुए कहा मैंने सेक्योटी कैमरों से बनने वाली मुवी अपने हैंड सेट पर डाउनलोड कर ली है मेरे सेट में प्रोजेक्टर भी मजूद है मेरे कुछ बताने की बज़े आप ये सारी गेम खुदी देख लें तो आपको हर बात का तफसील इम हो जाएगा हरीश ने जे में सेल्फ़ून निकालते हुए कहा जिसके अगले हिस्से पर फ्लेट शे लगा हुआ था जो प्रोजेक्टर के तूर पर काम आता था हमीर दर्वाजा बंद करके ल लगा हुआ फ्लेश आन होका था और इससे तेज़ रोष्णि की फवार से निकल रही थी हरूश ने रोष्णि का रुक सामने दिवार की तर टरफ कर दिया तो दिवार पर एक सक्रीन सी बनी हुई थी हरूश ने एक वीडियो कलिप का बट Sn प्रेस किया तो चनक दिवार पे मज़ू सक्रीन पर एक मनजर उबराया ये मनजर सेट कासिम के रहाईजगा का कहा था कैमरा शायद रहाईजगा के बाहर लगा हुआ था क्योंकि मनजर में रहाईजगा का बैरूनी हिसा दिखाई दे रहा था कंड़ फ्रीदी के नजर सक्रीन पर जमी हुई थी उसी लम्हे रहाईजगा के सामने से सियाह रंगे एक कार गुजरी कार की रफतार जादा तेज नहीं थी केमरे से कार को वाज़ा दिखाया जा रहा था कार की ड्राविंग सीड की तरफ से कृटी का शीशा कदरे हटा हुआ था उसे लम्हे शीशे के उपर एक हलका शोरा सा चमका और गाईब हो गया फिर दूसरा शोरा चमका और आगे कार बढ़ गई ये क्या था कैप्टन हमीद ने हैरा भरे लहजे में पूछा पहला क्लिप है जिसमें सियाह कार में से सेट आसिम की रहाइशगा में गैस कैपसूल फायर करते दिखाये गया है अब दूसरा क्लिप देखे हरीश ने कहा उसने सेल्फ़ून में इसके किनारे पर रख दिया था तकि सेल्फ़ून का प्रोजेक्टर दिवार पर वाज़त तस्वीर बना सके हरीश ने सेल्फ़ून का बटर्म प्रेस किया तो स्क्रीन पर रहाइशगा का अंदूरनी मनसर उबराया रहाइशगा के लौन में स्यारंग के ताकत वर बल्डॉग घूमते पिर रहे थे और रिहाईशगा में जगा जगा मसले अफराद पैरा दिखाई दे रहे थे इसी लम्हें अचानक लॉन में घूमते हुए बल्डॉगर्स महाफ़ों को नजाने किया हुआ कि अपनी अपनी जगों पर गिरते चले स्क्रीन पर अपने राज़े बदल रहे थे जिसमें सेथासिम की रहाईशगा के हर हिस्से में मजूद मसले अफराद और बिल्डॉग्स को दिखाए जा रहा था जो यू किरे हुए थे जैसे एक साथ इन सब की जान निकल गई हो यह कैमरे का मिक्स वीडियो है अब देखे हरीशने का और फिर उसने सेलफ़ून का एक फिर बटन प्रेस किया तो सक्रीन पर फिर से रहाईशगा का बेरूनी मनजर उभर आया यह रहाईशगा के गेट का मनजर था जहां दो मसले अफराद दिवारों से टेक लगाए खड़े थे लेकिन उनका अंदास ऐसा तदे से खड़े खड़े सो रहे हैं उसी लम्हे गेट के सामने वही सिया रंग की कार आका रुकी जिसमें से से टासिम की रियाशगा में दो कैपसूल फिर फाइर किये गए कार रुकते ही कार का पिछला हिसा दर्वाजा खुला और फिर कार से सादा सा लिबास पहने एक बुड़ा निकल कर बाहिर आया इस बुड़े को देखकर ना सिर्व करना फिरीदी बलके कैपटन हमीद भी चौंक पड़ा क्योंक यह वही बुड़ा था जिसकी लाश इन दोने ने कासिम की कार में देखी थी बुड़े ने इदर उदा देखा भी वह अचानक उचला और गेट पर ल लगाई और अंदर कूद किया जैसे ही बुड़ा रिहाशगा के अंदर कूदा उसी लम्हे कार से दो सिया पोश अफराद निकल कर बाहिर आ गए इन दोने ने सर से पाउं तक लबादे नुमा सिया लिबास पहन रखे थे और इनके चारे पर भी निकाप थे वो चल लम्हे को अंदर से देखते हैं हरेश ने का और उसने सैलफोन का एक और बटन प्रेस किया तो स्क्रीन पर गेट का अंदरूनी मनजर दिखाए दिया गेट में बुड़ा गेट पर चड़र कर नजर चलांग लगा रहा था अंदर चलांग लगा थे उसने मकसूस अंदाज में कला बाजी खाई थी और पैरों के बल जमीन पर आकर खड़ा हो गया था अंदर आते उसने इधर उदर देखा फिर बड़े इत्मिनान बड़े अंदाज में वो एक तरह बढ़ता चला गया कुछ देर बाद गेट पर वही दो स्याफ पोश दिखाए दिए जो बुड़े के बा जहां सेट आसिम और कासिम की कीमती कारे मजू थी बुड़ा पोश में ही मजूद था वहां मजूद कारों के दर्वाजाग हो कोशीछ का रहा था वहार और ने भी फोश पोश पोश चार क man day बाद लिया ऑब मुस्क्राइब जाए इन से बाते करने लगा सियाह पोश्ट ने उसके पास आगे और फिर उसमें से एक सियाह पोश्ट ने अपने लिबादे सालेंसर लगा रिवॉलवर निकाला और उसका उख बुड़े की जानिब कर दिया उसके हाथे में रुड़र देखके बुड़े के चारे पर हैथ के तासरात उबर है जैसे वो इस बात पे हैरान हो रहा हो के सिया पोश्ट ने रुड़र क्यों निकाला है इसे पहले कि बुढ़ा कोई बात करता उसी रमे सिया पोश्टों से गोलिया मारने शुरू कर दी और बुढ़ा बुरी तरह से हाथ पाउ मारता हुआ कार की सीट पर गिरा और तरफ तरफ कर साकित हो गया बुढ़े को हला करते ही दोनों सिया पोश्ट मुड़े और तेज तेज चलते हुए वहाँ से निकलते चले गए हरीश ने फिर सेल्फ़ून का बटन प्रेस किया तो रहाइश गा का बुरूनी मनजर नजर आया जहां से दोनों सिया पोश्ट गेट फ़लांकर अबाहिर आ रहे थे रहाइश गार से बाहर आते हैं वो दोनों सिया कार में सवार हो गए और काहर बहां से निकलती चली गई और उसके साथी सक्रीन बलैक हो गई हरीश उठा और इसने दिवार के पास जाकर करना फ्रीदी के आफिस के लाइट आन कर दी ये सब क्या था इन क्लिफ से टो ये पदाश लता आए कि बुढ़ा सिया कार में सिया पोश्चों के साथ या आय था और वस्воू जी रहाइश गार में जाकर पोश्च में मजूत कासिम की कार जाए और उन्हों दूसर यह कि अगर बुरा पहले से ही जखमी था तो रहाईजगा में उसके खून की निशान क्यों नहीं मिले थे और तीसी सबसे एहम बात कि जी अगर रिहाइजगा में कोई हंगामा हुआ तो फिर इसका इल्म रिहाइजगा के किसी फर्द को क्यों नहीं हुआ था अब ये कलिफ सेकर पता लगा है कि रिहाइजगा में गैस कैपसूल फैंक कर सब को बेहोश कर दिया गया था फिर सिया कार से बुड़े को रिहाइजगा के अंदर भीजा गया ताकि वो पोश्ट में जाकर किसी कार में छुप जाए बुड़े के अंदर जाते हैं सिया पोश्ट निकले और वो भी पोश्ट की तरह बढ़ गे और उन्हें जाती ही बुड़े को कास्म की कार में गोलिया मार दी थी तुम ने शायद गौर नहीं किया सब सिया पोशने सेलेंसर लगा रिबॉलवर निकाला था तो बुड़े के चारे पर शिदी हैथ और खोफ उबराया था जिसे उसे जिकीन ही ना आ रहा हो कि उसके साथ इस पर गन निकाल सकते हैं सिया पोशने बड़े तुनियां से अपना काम किया और वहां से निकल गए सिया पोशने बुड़े को तलाश भी नहीं की थी अगर इन मकसद का बुड़े से कुछ हासे करना होता तो वो अभी कुछ ना कुछ बुड़े को हला करके इसके तलाशी जरूर लेते यह सब कुछ देकर ऐसा लग रहा है कि जैसे बुड़े को किसी अंदी साज़िश का शिकर बनाया गया हो और इसे चारे के तुरबर इस्तमाल किया गया हो करना फ्रीदी ने कहा यह पॉस ऐसा ही हुआ है मैंने सारे क्लिप्स देकर इस कार पर तबज़ा दी थी जिस पर भुड़ा और स्या पोर्श आए थे कार पर कोई नंबर प्लेट नहीं थी लेकिन कार के इंडर बंपर पर एक छोटा सा स्टीकर लगा हुआ तो जो स्या रंग के एक आकाब का था मैंने जब बंपर का क्लोज किया तो वो स्टीकर वाज़ होका अकाब के मूँ में एक साम था जिसके लिए वो जो हवार में उड़ता हुआ दिखाई दे रहा था इस स्टीकर को देखते ही मैं चूंग पड़ा मेरे तालुक चूंग के अंडर वर्ड से रह चुका है इस निशान को देखते हैं मुझे बड़ा चला के ये निशान अंडर वर्ड के एक रॉसकल का है जिसे बलैक रॉसकल कहा जाता है गेम चुके हैट अंगेज और उल्ची हुई थी इसने मैंने बलैक रॉसकल से मिलने का फैसला कर लिया अपि मैं रॉयल क्रब में पहुँँच गया जहा बलैक रॉसकल का ठकाना था बलैक रॉसकल मुझे हार्ड मैंन के नाम से जानता था जिसका इस पर रखासा रॉप था मैंने उसे मिलने के लिए पिगाँ भीजा तो उसने मेरा नाम सुनकर फोराँ अपने बास पास बुला लिया बलैक रॉसकल का आफिस साउंड प्रूफ था वहां इसके दो मसला गुंडे भी थे जब मैंने बलैक रॉसकल से कहा कि मैं इस इलाइदगी में बात करना चाहता हू तो उसने मेरी बात माने से इंकार कर दिया दोनों मसले अफराद को मेरे सिर्प पर खड़ा कर दे जिस पर मुझे गुसा आगर मैंने इन दोनों को वही हला कर दिया अपने साथें को हलाक होते देकर बलैक रोसकल को बहुत गुसर उसने मेरा मकाबला करने की कुशिच की लेकिन वो मेरे सामने जादा देर नहीं ठायर सका था मैंनस की गर्दन दबोच दी और फिर जब मैंने उसे बुड़े की हलाकत की बात की तो पहले तो उसने मुझे बताने से इंकार कर दिया लेकिन जब मैंनस पर मकसूस हर्बे इस्तमाल किये तो उसने जबान खोल दी उसने बताये कि इस खास तो पर बुड़े को इस अंदाज में हलाक करने का हुकम दिया गया था जो चंद रोज पहले अकरीमिया से उनके पास पहुंच था एकरीमिया के एक रॉसकल ग्रूप ने उस पर टॉस्क की दिया था कि वो इस बुड़े के साथ ऐसा रोया रखे जैसे कि वो इसका दोस्तों फिर वो इस रॉसकल ग्रूप के बताएवे अडरेस पर ले जाए और वहीं हलाक कर दे ब्लैक रॉसकल कोई सारे खेल की समझ नहीं आ रही थी लेकिन जो कि इस काम के लिए इसे भारी मौफ़ा दिया गया था इसलिए उसने ऐसा ही किया था जिससे रॉसकल ग्रूप ने करने के लिए कहा था हरीश ने साइट तफसीर बताते हुए कहा बात कुछ समझ में नहीं आए बुढ़े को एक रिमेंसे ब्लैक रॉसकल के पास बेजा गया था और उसे कहा गया था कि बुढ़े के साथ दोस्ताना रवया रखे और फिर रॉसकल ग्रूप के कहने पर ब्लैक रॉसकल के आदमी बुढ़े को कासिम की रहाइजगा पर ले गए और उन्हें यह वहां जाकर रहाइजगा के तमाम अफसर को गैस कैप्सूल से बेहोश किया और बुढ़े को रहाइजगा के अंदर जाने का कहा जब बुढ़ फ्रीदी ने हरब बरेलाज में काबजा है तो ऐसा ही नजराता है हो सकता है कि इस बुढ़े ने करीम है कि रॉसकल ग्रूप के नुक्सान पहुंचाया हो या फिर वो इस बुढ़े को चारा बनाकर आसिम सेट के खलाफ इस्तमाल करना चाहते हो ताकि जब सेट आसिम की रह माजूच को सेट आसिम के फंसाने के रिस्तमाल किया गया था कैपटन हमीद ने कहा हाँ अब तक मुझे जो शुआइद मिले हैं इससे तो मुझे यह लगता है कि रॉसकल ग्रूप ने सेट आसिम को फंसाने के लिए ये सब कुछ कराया था हरीश ने कहा हुँ हुँ अगर ये सब को सोचा समझ़ ड्रामा है तो फिर माजूद से मिलने वाली वो तेहरीर और हाफ वेज का नेगटिव वो किस खाने में फिट होगा करन अफरीदी ने होन्ट चबाते वे कहा तहरीर नेगटिव हरीश ने चूंकर गया इससे चूख करन अफरीदी ने तहरीर और सासेड आसिम को किसी मौमले में फसाना ही था तो भी बुड़े के पास वो तहरीर और नेगटिव कहां से आ गया जो वो आपको देने के लिए लाय था हर इश्ने हरान जदा होते हुए कहा मैं भी समझ में नहीं आ रहा है ये मौमला हर तरफ से टेरा और अजीब और गुरिब रूप इक्तियार करता जा रहा है करना फरीदी ने सरच चटक कर कहा आप इस नेगटिव का पॉजिटिव बन्माने की कोशिश क्यों नहीं करते हो सकता है कि अपने भाई याजूर जो दूसरे नेगटिव के बाहरे में बुड़े ने डॉज देने के लिए ये बात कर दी हो ताकि अगर तहरीर और नेगटिव किसी और के हाथ लग जाए तो इसका फाइदा ना उठा सके कैप्टन हमीद ने कहा गूड शो वाकिए ऐसा हो सकता है और मैं इस सब्सक्राइब में हुँ के एक नेगटिव का तो पॉजिटिव बनाए जा सकता है लेकिन दो नेगटिव को मिला कर इससे एक पॉजिव कैसे बनाए जा सकता है तूमने वाकिज जहान की बात किया करना फ्रीदी नो चलते हुए का और करना फ्रीदी के मुझे अपनी तारीफ सुनकर कैप्टिन हमीद का सीना फूल कर एक इंच वड़ा हो गया था आब वो नेगटिव मुझे दे मैं कोशिच करता हूँ कि किसी तरह इसे इसका पॉस्टिव बन जाए हरीश ने कहा तो करना फ इस दे चलता हुए वहाँ से निकलता चला गया जब तक हरीश नेगटिव का पॉस्टिव निकालता है क्यों हम ब्लैक पॉस्किल ड्यूटि लगा दें कि माजूच के भाई या जूच को तलाश करने की कोशिच करें हो सकते हैं कि तहरीर में जो लिका है वो सच हो और नेग ब्लैक रॉसकल के पास पहुंचता था तो इसे भी ब्लैक रॉसकल के पास ही होना चाहिए था और अगर या जूच भी उसके साथ आया था तो जिस तना से हरीश ने ब्लैक रॉसकल का मूँ खुलवाया है ब्लैक रॉसकल ने उसके बारे में भी हरीश को जरूर कुछ ना प्लाय मुरत्ब किया जा रहा है अगर माजूच काफरिस्तानी मुस्मानों को बचाने के लिए यहां आया था तो फिर यकीन उसका भाई अगर है तो वो नेगटिव का दूसरा हिसा लेकर पाकरिशिया पहुचा होगा ताकि हमारे सदर पाकरिशिया को भी सालिश का इल्म हो सके और वो भी हमारे तरह इसका कोई सदे बाप कर सके करनल फ्रीदी ने सोचते हुए अंदाज में कहा मेरा भी जी अंदाज है और अगर माजू जाप के पास आया है तो फिर ये कहने में कोई हग बजानिव नहीं है कि इसका भाई अगर पाकिशिया गया तो वह सवाए इमरान के किसी और के पास नहीं जाएगा करनल फ्रीदी एक बार फिर उचल पड़ा लगता है कि आज तुमने जानत का कोई खास टांक पी रखा है अब मैं यकीन से कह सकता हूँ कि याजूज और दूसरा नेगरिव पाकिशिया में है और वो किसी और के पास नहीं बलके इमरान के पास ही हो सकता है करनल फ्रीदी ने कहा तो कैप्टन हमीद के ओंटे पर बे एक्तिया मसक्राहट फैल गई तो फिर आप उसे फून कर लें अगर याजूज पाकिशिया में है तो फिर अब तक वो जरूर इमरान तक पहुंच चुका होगा और इमरान डेटिव का एक एक हिस्सा लिए में दुस्से नडेटिव के बारे में सोच रहा होगा कैप्टन हमीद ने कहा तो मुझे इमरान को फोन करने के लिए पास और पृर बाद करते हो दुरां किसी गदे पर भी शक हो जाए तो इसे भी बिरुजमा नहीं किया जाना चाहिए और इसके कदमों के निशानात भी चेक करने चाहिए ताकि ऐसा मुझ्रिम या जुन की महरिकात तक पहुंचा जा सके कैटन हमीत ने का तो करने फरीदी के होंटपे मुस्क्राहट गहरी हो गई तुम तो इमरा NICK को गदा समझते हो करने फरीदी ने कहा बिसे समझ़ ना समझने से क्या होता है सब यही کہते है कि इसे हर वक्त रेंगने रहने की बिमारी है और आप जानते हैं कि रेंगना सिर्फ गड़े का ही काम होता है किसे इंसान का नहीं कैप्टन हमीत ने मुस्क्राते हुए कहा ऐसे एक रिमार्क से मरा तुम्हारे लिए कहे तो तुम्हें कैसा लगेगा तुम भी तो हर वकत हसीन तित्रियों के पीछे बागते रहते हो और फिर तुम तो ये भी जानते की कोशिश नहीं करते कि जिसके पीछे भाग रहे हो वह हसीन है तो है मगर तित्ती है भी या नहीं बड़ी बुड़ियां भी होंगी मेक अप करके खुद को खुबरू और नोजवां बना लेती हैं और तुम बगार सोचे समझे उनके पीछे भागना शुरू कर देते हो करना फरीदी ने मुस्कुरा कर कहा जी हाँ मैं खुब समझता हूँ आप इस मामले में मुझे गदा कह रहे हैं कैपटन हमीद ने मूब बना कर कहा मैं तो सिर्थ कहता हूँ जबके इमरान को तो यकीन है कि तुम ऐसे ही हो करना फरीदी ने कहा तो कैपटन हमीद ने बेग्तियार होंट भेंच लिए आप मेरी इमरान से मताबकत ना किया करें वो जो मैं हूँ सब जानता हूँ इसके मकाबले में तो मैं कुछ भी नहीं हूँ कैपटन हमीद ने खुसीले लहजे में कहा क्या जानते हैं promising करणनें फृरीदी ने इसे अंदासमें कहा कुछ नहीं कैप्टन हमीट ने मूभ बना करका अगर इसके बार में कुछ नहीं जानतें तो भी तुम ये कैसे कह सकते हो कि वो गदा है जिबकि वो तम्हारी रग रग से वाकिफ है करना फरीदी ने मुस्कुरात है हुए का तो कैप्टन हमीद एक त्वीज सांस दे कर रह गया मैं समझ गया इमरान आपके पीरो मुर्शित कहता है इसलिए आप इसके बारे में कोई उल्टी सीधी बास सुनना पसंद नहीं करते इसलिए आप इसके मुकाबले मुझे ही गदा साबित करने पर तुल गए है कैप्टन हमीद ने का तुम्हें गलत फहमी है कि मैं इमरान के साइड ले रहा हूँ लेकिन तुम ये मत बूलो के दूसरों पर कीचा उचालने वाए पहले खोड़ी स्कीचर में गिरता है अपने हाथ गंदे करके ही दूसरों पर किच्छर चाला जाता है करंड़ फीधी ने का ठीक है मैं समझके आपने उसे बात किरनी है तो आपकी मर्जी नहीं करनी तब भी आपकी मर्जी कैप्टन हमीद ने जान चुणाते हुए कहा अब जान चुड़ा रहे हो करनर फीदी ने मुस्क्रा कर कहा तो और क्या करूँ कम उसका मैं आपसे तो मुकाबला नहीं कर सकता कैप्टन हमीत ने विचारगी के आला में का तो करनर फीदी हंस पड़ा इस तरह बाते करते हुए उन्हें आदा घंटा गुजर गया और हरीश वापिस आ गया हरीश को देकर दोनों कामोश हो गए हरीश का मुलिट का हुआ था लगता है कि तुम्हें कामजावी नहीं मिली और तुम नेगिटिव का पॉजिटिव नहीं बना सके हो कर्णा फरीदी ने उसका चारा देखकर का जी हाँ मैंने बड़ी और जदीर ड्वेलपमर्ण मशीनों से नेगिटिव का पॉजिटिव निकालने की कोशिश की थी लेकिन जो भी प्रिंट निकलता है ब्लैंक ही निकलता है हरिश ने जवाब दिया और उसने जेब से नेगिटिव निकालकर कर्णा फरीदी को दे दिया कर्णा फरीदी चल लमें नेगिटिव देखता रहा और फिर उसने एक जेब में डार रख लिया ये मौामला अजीब और पिचीदा होता जा रहा है, कभी ये मौामला कोई रुक एक्तियार कर जाता है, तो और कभी कोई, कर्णाफरीदी ने उलजह वे लहज़ में कहा, बलके यूं कहें कि इस मौामले का कोई सर पैट समझ ही नहीं आ रहा, कैप्टन हमीद ने कहा, इस भी कर्णर फ्रीदी की तरफ ही देख रहा था, मैंने बुड़े की लाश देखी थी, बुड़ा बेहर लागर और कमजोर सा दिखाई दे रहा था, इसके चेहरे पर हलकी हलकी जुड़ियां थी, लेकिन अब मुझे याद आ रहा है, इसके जिसम उसके चेहरे के मुकाब अगर उनका रंग भी कदर बदल जाता है, कर्णर फ्रीदी ने कहा, आप कहना क्या चाहते हैं, कैप्टन हमीड ने से कर्णर फ्रीदी की बात ना समझते हुए कहा, बता तो रहा हूं कि बुड़े के चाहरे पर जुड़ियां थी, लेकिन इसके हाथों और पैरों की खाल प हो रहा है कि वो अपनी असल नाम और असल चेहरे से यहां नहीं आया था, जिस तरह उसका नाम निकली है, इसी तरह उसका चेहरा भी नकली है, कर्णर फ्रीदी ने कहा, नकली चेहरा वा, क्या खूब नाम है, कप्टन हमीड ने कहा, लेकिन कर्णर फ्रीदी ने इस कितब को एस-एस कैमरा ले जाता हूँ जाकर बुड़े की तस्वीर उतार लाता हूँ अगर वो मेक-अप में हुआ तो एस-एस कैमरा में उसका असल चाहरा सामने आ जाएगा हरीश नेकदा कहा तो कर्णम फीदी ने इस बात में सर इला दे हरीश उड़करा हुआ और वहां से निकलत कैप्टन हमीद ने का हां दूसर नेगटिव अगर वाकिए उसके पास है तो पिर हमें मिलकर ही इस नेगटिव का पॉस्टिव बनाना होगा ताकि असल हकाएक सामने हमारे आज सके कर्णम फीदी ने कहा कमसकम इससे फून करके यह तो पूछने के नेगटिव उसके पास है पास नेगटिव हुआ तो मेरे नेगटिव से मेला कर इसका पॉस्टिव बना आने से इनकार नहीं कर सकेगा करने फीदी ने कहा तो कैप्टर हमीद ने इस पात में सार रिला दिया ट्रांस्मीटर की सिटी की आवाज सुनकर एक कंटेनर में बने हुए ऑफिस में बैठी ज इसके सामने में से जिदी साथ का लांग रिंज ट्रांस्मीटर रखा हुआ था जैकुलीन के हाल बढ़ाकर ट्रांस्मीटर उठाया और स्नेक बेटर प्रेस करके उसे अन कर लिया था हैलो हैलो हैड कॉर्टर कॉलिंग हैलो ओवर दूसरी तरफ से मुस्टर से कॉल आते हु से उसके से बात करो ऑवर और ओवास सुनाए दी और चनल ममों के बार ट्रांस्मीटर में कामोशी चागा आरसी वण स्पिकिंग ओवर चनल ममों के बाद दूसरी जानिब से करनर ब्राउन की सकरक्त आवास सुनाई दी यह सीफ आर सी 3 जैकुलीन बोल रही हूँ ओवर करनर ब्राउन की ओवास सुनकर जैकुली ने बड़े मौत दबाना लाइजे में का जिसी रहावान पहुंचकर क्या तुमने तुमने तवाम सेटप चेक कर लिया है और करनर ब्राउन उसे अंदाज में कहा यह सीफ आपने यहां मेरी तोका से भी कही जादा बैदीन सेटप बनाया है यह वागी शांदर सेटप है ओवर जैकुली ने कहा मैं हमेशे शांदर सेटप ही करता हूँ लेकिं भी अगर तुम्हें इस सेटप में कोई तबदीली करनी हो तो मुझे इस पर कोई इतरास नहीं होगा ओवर करनर ब्राउन ने कहा नो चीफ इसकी ज़ुरत नहीं है यह हैं चीज की सहुलत मजूद है सेट अप में इमरान तो क्या दुनिया के बड़े से बड़ा एजेंट भी दाकी नहीं हो सकेगा इमरान इस जजीरे पर जिस रास्ते में भी आने की कोशिच करेगा वह में रजों से आ जाएगा और मैं उसका साथ आने वाले उसके साथ यह जाएंगे जैकोलीन ने कहा गुर्शो मेरी जरॉल से भी बात हो गई है इसने भी जजीरे क्राउन में मेरे बनाए हुए सेट अप इत्मिनान का इजार किया है और इस सेट अप में उसने कोई तबदीली नहीं की इसका भी जहीं कहना है कि जीजार क्राउन पर आने वाले कर करने ब्राउन के खुषामाद करने वाले अंदास में का है मैं इन दोनों को है हैं और ह면 हौला करना चाहता हो और रेड कोब्रा ने बहुत नो Q앙 उड़ा नुक्सान उठाए है और ने दुनों मेत ड़ij गॉराश करने अप परतने ताक्त करने वाली है इसलिए मैं नहीं छा रहे हैं हमारे इस सैट अप के सामने इम्रान और करना फीदी चुन्टियों की तरह मसले जाएंगे ओवर जैकुली ने कहा मैं तो अपनी तरफ से जिजीरे के हर तरफ से सेफ कर दिया गया है लेकिन इसके बावजुद मैं चाहता हूं कि तुम एक बार पर जिजीरे का जैजा ले लो जैजीरे को कोई ऐसा मकाम नहीं बचना चाहिए जो लोज हो और इसका फाइदा उठाकर इम्रान इसके साथ हो को जैजीरे पर आने का मुका मिल जाए और तो मैं उनकी आमत का पता ही ना चल सके ओवर करने ब्राउन ने का मैं पहले हैर पॉइंट चेक कर चुकी हू आपके क्की कॉल आजए जाकुलिन आचेक को हवे का। मेरी चीफ से बात हो रही थी उन्होंने कॉल की थी मुझे ओवर जैक बिली ने कहा और क्या कह रहे थे वो अवर जैर रॉल ने कहा वही जो ने तुम्हें कॉल करके कहा था वो जिजिरे हवार में अपने बनाए हुए सैटप के बारे में पूछ रहे थे और कह रहे थे कि मैं जिजिरे की चेकिंग कर लो ताके जिजिरे बे कोई ऐसा पॉइंट न रह जाए जो के लूज हो जिसका फायदा ठाका इम्राइब उसके साथी जिजिरे पर आ जाए और मुझे उसका इल्म ही न हो सके और जेकली ने का ओ चीफ ने कॉल कर लो फिर मैं तुम्हें दोबारा कॉल करता हूँ ओवर जेकली ने का नहीं इसकी जुरूरत नहीं है मैं अपनी तसली पहले ही कर चुकी हूँ जिजिरे पर फूल प्रूफ इंतजामात हैं और इसके साथ जजीरे पर दाखिल नहीं हो सकेंगो जजीरे के जिस रास्ते पर भी दाखिल होंगे मुझे उनका आमत का इल्म हो जाएगा और मैं इन पर मौत बंद कर तूट पड़ोंगी ओवर जैकली ने कहा फिर ठीक है ओवर जैकली ने कहा तुमने क्यों कॉल की है ओवर जरोर्ड ने कहा हा लेकिन पूल चीफ ने खुल कर कोई बात नहीं ही बताई है कि रेड कोब्रा का मनसुबा क्या है ओवर जैकली ने कहा है हैरत है हम रेड कोब्रा के नमाइन दे और हमें रेड कोब्रा में टॉप एजेंट होने की हैज़त हासिल है पिर चीफ ने हमें इस मुझे इस मुझे इस मुझे बताया है लेकि मुझे इस बात पर उलचा हुआ हूँ मुझे इस मुझे इस मुझे इस मुझे नी इस मुझे इस मुझे इस बात पर उलचा हूँ बर्टके जो चुपा भी रहा है वो सकता है कि चीप के जहनें ये बात हो कि हमेरा मुझतवक और करनाफ्रीदी तक तक तुम पहुंचने में कामचाब हो जाएगा इसलिए वो हमें इस मनसुबे से लाइम रखावा है ताकर अली इम्रहान मुंसे और करना प्री लिए तूम से इस मौनसुबे के बारे में कुछ मालूम न कर सके और चूकर हमें रेन सीर्ड कोबरा के वन्सुबे के ताहविकी आगे लाएगा है और नहीं हम अब्राली का हे ओब मुल्की ताकतों के खिलाफ ओवर जाकुली ने कहा ओके फिर तुम अपना काम करो और मैं अपना काम करता हूँ हमारी ये दूरी आजी है जैसे ही हम अपना टास्क पुरा करेंगे हम फिर एक हो जाएंगे ओवर जैकुली ने कहा ठीक है ओवर जैकुली ने कहा और जैकुली ने ओके और ओवर एंड ओल कहकर रापता मुनकता कर दिया और फिर वो एक त्विल सांस लेकर कुरसी की पुरसर टेक लगा कर बैठ गई इमरान करनर फीदी के सामने बैटा था उसके हाथों में दो नाइक्टिते जिनें वो एक साथ मिला कर भलब की रोशनी में देखने की कोशिच कर रहा था करनर फीदी ने उसके आते ही इससे माजूच और इससे अमिलने वाली तहरीर के बारे में साही तफसील बता दी थी और जैब से हाथ इसका नेक्टित निकाल कर इमरान को दे दिया था इससे कोई भी बात नहीं च्पाई थी इसलिए इमरान ने भी उससे सारी बार बता दी थी ताके दोने एक दूसरे की बताई ही बातों का मौजना कर सके और पिर इन से असल हकीकत का पता लगा सा कि दूसरे नेक्टिव लेकर माजूच करना फीदी के पास पहुंचता और उसने एक अनोका खेल खेल करना फीदी तक अपनी तहरी और अग्रेप पहुंचाए था यह सब सुनकर इमरा संजीदा हो गया था आपने बुड़े याजूच का चाहरा साफ कराए था इमराने करना फीदी की तरफ देखते संजीदगी से गा हाँ और तुम्हें यह सुनकर हैरत होगी कि जिस तरह तुहाई आने वाली याजूच का तालुक एक्रीम एजंसी रेड कोबरा से तालुक रखते था उसका नाम टॉम था और हमारे इससे पहले भी टक्राव हो चुका था करना फीदी ने कहा समझ में नहीं आ रहा कि आखिर यह हमारे साथ कुन सा खेल खेला जा रहा है और इस सारे खेल का मकसद कहा इमराने से चटकते वेगा हाँ यह गेम ही है एक नहीं और हैरत अंगेज गेम जिसमें जान बुचके में पंजाने की कोशिच की जारी है करनर फीदी ने किया आप इस घेम को समझ सकते हैं इमराने करनर फीदी की तरफ और से देखते वेगा सिर्फ इतना ही जो कुछ भी हो रहा है रेड कोब्रा की इमापर ही हो रहा है और रेड कोब्रा एजंसी ये चाहती है कि हम इस मामले बुरी तरह से लोगा है शैद इनका मुझसर काफरिस्तान और पारिकिश्यकों के मुश्टर का मुश्यन पूरा करना हो इस तुरान हम इस हैरत अंगेस मामले में उल्चे रहें और वो अपना काम कर जाएं करनर फ्रीदी ने कहा तो क्या आप समझते हैं कि पाक्षर काफरिस्तान के तमाम मुस्मानों को हला करने की जिस साज़िश के बारे में बताया जा रहा है वो जूटा इमरान ने कहा मुझे तो ऐसा ही लगता है लेकिन एक ये बात है कि जिसने मुझे उल्चा रखा है करनर फ्रीदी ने साथ कोई करते हुए कहा किस बात नों उल्चाया हुए है आपको इमरान ने उसके दब गोर से देखते हुए कहा ये कि इन दिनों रेड कोबरा एजनसी तरह सरगर में मसरूफ है रेड कोबरा एजनसी के तमाम एजन्ट हैरे अंगरे इस दोर पर गाइब है और इनका सरवा जिसका नाम करनर ब्राउन है इसके बारे में कुछ इल्म नहीं है कि वो कहा है वो अचानक कभी एवान सतर में द अंगेज खबरे मिली हैं इनके गहने के मताबिक वो करनर ब्राउन को दर ट्रेस नहीं कर सकते थे लेकिन रेड कोबरा के दो टॉप एजन्ट के बारे में उन्हें इन्फरमिशन जरूर मिल गई थी इन दोनों में एक लेडी एजन्ट जैकुरीन है और दूसरा जेराल्ड क से हवान कहते हैं वहाँ जैकुरीन वसी सेटप के साथ मजूद है और इस जजीरे के सेक्योर्टी का भी इंतजाम खातिर इंतजाम किया गया है वह मस्तिया फार्स के साथ गंशिप हैली कॉप्टर जंगी त्यारी भी मजूद है जगा एक आप्स करने और मजार लांचर नस के हिसार में आने वारा जहाज लांच मोटर बोर्ट किसी तोर बे महभूस नहीं रह सकते अगर किसी तेरा का लिबास पहन कर भी इस तरफ जाने की कोज़िश की जैतर समुंदर के इस हिसे में मुझूद पर की रुकर शिकार हो जाएगा और इसके इलावा जजीरे के चारो हवान से मुक्तिफ नहीं है हवान जजीरे पर लेडी एजेंट जैकुलीन का होल्ड है और यह जजीरे कौरांट पर इसके साथ ही जेरॉल्ड का अब यह नहीं मालूं कर सका है कि इन दो जजायर पर क्या हो रहा है और इसको दर सेक्योर्टी के हिसार में क्यों रखा गया है करणा फरीदी ने कहा वह वाकी हैत अंगेस बाते हैं दो जजायर जिस पर रेड कोबरा एजेंसी का कबज़ा है और इन्हों ने दो जजायर के सेक्योर्टी इस कदर हाड बना रखी है कि वह एक परेंदा भी पढ़ नहीं मार सकता तो जाहिर है कि वहां कि ऐसा काम हो रहा ह जिसकी बात कर ले यह सब इन्तिजामात के गए हैं इमरान ने का हा इन्हीं सरग्मी की वरे से मैं उलच गया था कि मेरे साथ जो खेल खेला गया है अब वह सी फेक है तो फिर इंदो जजायर पर क्या हो रहा है जिस दुनिया के नदों से बचाने की कोशिश की जा रही है कर कि बात वसुक से कह सकता हूं कि हमारे से जो खेला जा रहा है वो हमें बच्काने या फिर किसी मौमने दूर रखने पर खेला जा रहा है या फिर मि hiking खाया आध्या है हाँ हो सकता है लेकिन जिस तरह से याजूज और माजूज के आगे लाए गया है और जिस तरह से वो मौत कर शिकार हुए हैं इससे तो मुझे यही और कुछ नहीं लग रहा करना फ्रीदी ने का क्या लग रहा है आपको इमरा ने पूछा जैसे हमें जहान बुखकर से बताने की कोशिश की गिए और हमा thumb हमें लाए असे हालात लाय जा रहे हैं आपको आगवारे जाते रहा हтории to your life जिसकी प्रवादादारी की जारी है, इम्राने का, हाँ तुमने बताया है कि तुम्हारे फॉर्ण एजिन माइकल की रिपोर्ट से भी इस बात का इशारा मिले है, कि पाक्षा काफिस्तान की मुस्मानों को एक साथ हलाक करने की साथिश की जारी है, अगर हम बाके सब बातों क माइकल को भी हाफ फेस की तरफ से ये शवाहिद मिले थे, जो वाकि सर्द्रगादर्द मौजब बनने के लिए काफी है, इससे हमें हर बात का ऐसे इंतरह सोथ समझ कर दारिश मंदी से करना होगा, वेरना ऐसा ना हो कि हम सिर्फ अपने खिला एक हिल समझते रह जाएं, और इदर हाफ फेस अपना काम कर शुरू कर दे और बाकि पाक्षचा काफिस्तान के मसमार हलाक होना शुरू हो जाए, करनर फ्रीदी ने का, आप ठीक कह रहे हैं, अब इस बात का पता, इस तस्वीर के मुकमल करके ही पचलेगा, कि इस का रास क्या हो सकता है, कि तस्वीर का प हद एक्सपर्ट है, इमरान ने मसकरा का कहा, शायद तुम टैगर की बात कर रहे हो, करनर फ्रीदी ने कहा, तो इमरान इस बात में सारी रा दिया, हाँ, वो बाकि जहीन ठीक है, जो करना है, जल्दी करो ताकि असल हाका का पता चल सके, वरना हम इस तरह से उलजए ही रहें इसके पास भी कुछ मालूमात हैं, हो सकता है, कि इसकी मालूमात भी इस मामलें से कुछ पर्दा उठा सके, इमरान ने कहा तो करनर फ्रीदी ने इस बात में सरी रा दिया, और इमरान ने सेलफ़ों जेम में डाल लिया, इन सारी बातों पर अगर पिर से नज़र डाली जाय पिर सबसे एहम बात रेड कोबरा की है, दो अज़र का बेस बदल का मेरे और तुम्हारे पास आना, और इनका दो हिस्सों में एक तस्वीर लाना, जिसका आदा हिसा किसी और आदा किसी मरत के इस तस्वीर से भी हाफ इसके निशान दही होती है, कि करीमें या पिर स्टाइ और हमें कोई राइड वे मिल जाए, करना फ्रीदी ने कहा, अगर इस तस्वीर के मुकमल होने के वावरी रात आशकार ना हुआ, तो कैप्टन हमीत ने कहा, तो फिर तो मैं एक ऐसी सालिश समझ हूँगा, जो मुझे और पिरो मुर्शित को फंसाने के लिए रचाई चारी अर्बता ये जरूर कहा जा सकता है, कि फादा उठाने वालों में ये रेड कोबरा जरूर मुलविस हो सकता है, इमरान ने कहा, मतलब ये कि रेड कोबरा एजन्सी हमें इस कौफनाक मामलें फसा का पाक्षिय और काफरिस्तान के मफादात को नुक्सान पहुंचाने का सोच करनल फरिदी ने सोच में डूबे हुए लहज़ में कहा, जाहरी सी बात है, इसके सवा और क्या हो सकता है, इमरान ने कहा, नहीं मेरे नजरे तुम से मुक्तिफ है, अगर एड कोबरा का फादा उठाना मक्सूद है तो पाक्षिय के खिलाफ तो काफरिस्तान के खिलाफ नह अकریमे, इसरायल, काफरिस्तान, किन्सरیت, और क्यालाथ एक जैसे हैं, तरहे हकीकत ये तिनों और इनकी हामी मुमालिक, मुस्मानों के खिलाफ ही रहते हैं, करना फरिदी ने कहा, तो फिर हमें इस बात को माल लिना चाहिए, कि हमारे खिले जाने वाले खिल का एक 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 बात और भी है, कि जैसे शयाद आवाकिफ नहीं है, इमरा ने कहा, क्या करना फरिदी ने चुंकर कहा, जिस तरह से आपने एकरीमे में अपने एज़न्टों से तहकीकात कराई है, इससे तरह चीफ ने भी पौर्ण एज़न्ट के मुतारी किया है, इन मेंसे एक एज़न्ने जोन्स एरिक की रहाइशगा में तेज़ी से अपनी जगा बनाई है थी, और इसने ये मालुम कर लिया है, कि जोन्स एरिक जिसके हिलाकत की खबर पहलाई गया है, वो हलाक नहीं हुआ है, बलके वो जिन्दा और सबसे दिल्चस बात यह है, कि वो अपनी रहाइशगा में अपने नाम और अपने ऐसे चेहरे से नहीं रह रहा है, इसका एक बाई था जो एक हादसे में हलाक हो गया था, उसके हलाकत की खबर चुपा कर इसके लाज जो जोन्स एरिक का मेकप करके दफनाए गया था, और जोन्स एरिक के बाद है, जोन्स एरिक का मेकप और इसका ना करना फ्रीदी ने कहा बिल्कुल ऐसा हि हुआ था जोन्स-एरी के जगह जोन्स-एरी और दो दो खामोश होगी। लगता है टाइगर आया इम्रान ने कहा सुलिमान दरौाज़ा को यह चला गया कुछ जाँचा याजूच कल सुभे क्रिमी फ्लाइर से आये था बॉस और हैरत की बात य है कि वर एर पूर से सीधा ब्लियू कलब गया था जिसका Mाली डियोग्रे है डियोग्रे क्रिमियन और आपको यह जानकर हैरत होगी कि जागर डियोग्रे का ही राइट हैंड है मैं इसकार मा मारे हाथों लेना पड़ा और जब मैंने उसका मुख खुलवाया तो इसे पता चला कि या जूच का असल ना फ्रांको है और इसके बीचे जैगर उसके दो साथियों को भी लगाया गया था जैगर ने ड्यूग्रे के हुकम से ही फ्रांको को मियांगी रहर वाली सुई मारी थ बुढ़े के पास एक सीड़ लिफाप है जिसे इसे परक्षे सीकर सर्विस के किसी मेंबर यहां भी इसके पहुंचा था इत्वाक से ड्यूग्रे के पास केप्टन श्कील का रड्रस मजूद था और इसने बुढ़े को इसकी तरह भेज दिया था टाइगर ने का हूँ हू था जिसने उसे यह सब करने का खुबरा अगी सबत है कि अगर के planning के ताहर क्या है लेकिन सब्सक्राइअ मैं एक पुजया है, इम्राइएअ आरा एक स向ज में नहीं आ रहा है, तुम्हे बहुते इसकांचा कॉण्टी ने कहा। तुम्जे भी बताएं ताकि मेरी इनाखे समझ में जेराल्ड के हाथ हलाक हो जाए कर्णफरीदी ने का गुड शो अब रेड कोबरा का सारा खिल समझ जा गया और मैं अब ये बाच यकीन से कह सकता हूं कि कर्णफर ब्राउ ने हमें चैलिज नहीं किया बर्कि उसकी सारी गेम इसलिए है कि हम इंज़ाय पर जाकर लेडी एजि जैकुलीन जैसे ही है और मुझे इस बात का यकीन तुम्हारे पास मुझूद उसा नेग्टिव दे कर हुआ है कर्णफरीदी ने कहा कि दूसरी तस्वीर कादा से है जरॉल्ड का है इम्रान ने मुसका कर कहा तो कर्णफरीदी ने इस बात में सरहला दिया बस तो भी तरह ह जाकर मुसमानों के इकलाफ इंताए कदम उठाने का प्रोग्राम बना रहा है कर्णफरीदी ने कहा फिर आप क्या कहते है हमें सारी सुर्टेहा से निपटने के लिए क्लिए क्या करना चाहिए इम्रान ने पूछ आजिए हम हाफ इसके खिलाफ काम करेंगे और यह कैसे मु इस बात में सरहला आते हुए दोनों नेगरिटिव ट्राइगर के हवाले कर दिये और इसे हदायत दी कि वो जल्दे जल्द उसके दो प्रेंटिनिक लवा कर ला है ट्राइगर नेगरिटिव लेकर वहां से रवाना हो गया हमीद ट्राइगर ने जाने के बात करन फीदी ने करप्टन हमीज से मकातिब हो कर का शुकर है आपको इस बात का इसास हुआ कि मैं भी यहां मजूद हूँ वरना मैं तो यही जमर्ज रहा था कि आप इमराम से मजाकरत करते हुए हमें भूल ही चुके होंगे आपने बातों के दुरान एक बार भी मेरी और कासिम के तरफ देखना पसंद नहीं किया था कैप्टन हमीज ने एक तवी सास देते हुए कहा हम अहम सुन्जीदा मामले पर डिसकस हो रही थी बर्खोदार इसमें तुम्हारा खामोश रही नहीं मुनासिक था करना फी दिने का अखा फिरो मुशित के साथ इज़त औ माव जानाब कलंदरी मलंदरी कप्तान हमीज साही भी तशीफ लाए है जहे नसीब जहे नसीब मैंने तो आपको देखा ही नहीं था और आप भी अभी तक नहीं बोले थे लेकिन लगता है मुँ में घुंगनियां डाले बैटे थे इमरान ने कैप्टन हमीज की तरफ देकर इस अंदास में कहा जिसे वाकिस ने कैप्टन हमीज को देखा ही नहीं था मेरे मुँ में घुंगियां ही सही मगर तुम्हारी आँखों में तो कुकर पड़े हुए हैं तुम्हें भला कैसे नजर आ सकता था कैप्टर हमीद ने मूँ बना कर कहा हाई कप्तान साहिव आपने कप्तानी छोड़कर एक कुकर पड़ जाते हैं मूँ में घुंगियां और आँखों में कुकर पड़ रहे होने का मतलब अच्छी नजर से ना देखे जाने को कहते हैं और जाहिर है तुम बला अच्छी नजरों वालों को कैसे दिखाई दे सकते हो इमराँ ने कहा तो कैपटन हमीद जल कुल कर रहे गया है क्योंकि घुंगिया मूं में होने का इसका इसका इक्रार कर लिया था मैं करणने साहिब की ओड़ते से तम्हारा लिहास कर रहा हूं वरना तुम्हारी बात का ऐसा जवाब देखके तुम्हारे चौदा तबक रोशन हो जाने थे कैप्टन हमीद ने उसी लेलेच में का तो क्या हुआ पिरु मुर्शिता उपने कान और रांगे बंद करने ताकि कप्तान साही मेरे चौदा तबक रोशन कर सके कि वैसे भी में तवाम तबकों का फ्यूज उड़ा हुआ है ये तो मेरे लिए अच्छा ही होगा कि कप्तान साही में तवाम तबके रोशन कर दें इमरान ने कहा तो करने फ्रीदी पे एक ताम उसक्रा दे जिबके कप्तान हमीद इससे खा जाने वरे नर्जों से देखने लगा आप मुझे कुछ कह रहे थे करने फ्रीदी से मुकातिब होकर कहा जिसे वह इमरान की बात तो कोई जवाब ना देना चाहता हो मैं जानता हो करने साहिब तुम से क्या कहना चाते हैं इमरान ने कहा क्या कैप्तन हमीद इमुभार का कदर खुसी लेचे में कहा ये बिचारे अपने लाव लुशकर के हमरा पहली बार मेरे गरीब खाने में आए है और मेरा बकुल कासिम साबन दानी जैसा फ्लैर देकर तंग हो रहे है सुलिमान ने भी इन्हें स्रवाई संद स्नैक्स खिलाने और चायप लाने के खितमत नहीं की है करने साहिब के साथ तुम सब ने भी देख लिया है कासिम का तो शुकम सेर हो सकेगा क्यों कासिम इम्रा ने मुस्काते में कहा ओ हाँ ठी कह रहे हो खाला जाद्थ वाकिव भूग से मेरा बुरा हाल हो रहा है मैं तो मन करता है कि बड़ी मुश्किश से तुम्हारे मुनाजिम के लाए हुए सनैक्स खा रहा था बलक बलक कर जिनकी बसर कर रहा हूँ कभी दिन को नाउटा मिलता है तो कभी रात का खाना नसीब होता है और वाजो कातो नाउटे के वे दास रात का kाश़ भी मेसब नहीं होता क fifA करने पड़ते हैं तो किसी बैंक को ही रूटना पड़ेगा और इसके मुझे में हमत नहीं है, इसे मजबूरी है, मेरे मरा जिमने नजाने कहां से उधार लाकर तुम्हे खाने के लिए कुछ दिया था, इसके बदने में अब मुझे नजाने कब तर फाके करने पड़ेंगे, जब तक तक तुम्हें खलाया और उधाया वापस नहीं होग एक दो महमान तो ठीक होते हैं लेकिन जहार्मेहमानों की तदा ज्यादवग हो जाए वहाँ वाल जान ही जान जान सकता है। इम्राना ने कहा साफ लफजों में वहीं वबाले जान कहा था कैप्टन हमीद ने कहा मैंने तो एक बार कहा था लेकिन तुम्हारे कप्टाने तो तुम्हें वबाले जान कहने कर इसे मोका ही मिल गया हो और यह तुम्हारे बार बार कह रहा है अब तुम यह पैस्टा कर लो कि तुम मेरे लिए वबाले जानों या इसके लिए इमरान ने कहा कैप्टन हमीद की बास सुनके कासिम जो इमरान को घूरना शुरू हो गया था इसने इमरान से नजरे हटा कर कैप्टन हमीद को घूरना शुरू कर दे था मैं तुम्हारे लिए वबाले जान हूँ कापरिस्टान भी तो मैं हरिश और लेडी इंस्पेक्टर रेखा को कॉल करता हूं ताकि वो यहां आ जाए वो सकता है कि मैं रेट कोड़ा के खिलाफ किसी मिशन पर काम करना पड़े इसलिए मैं इन सब को लेकर यहां सही रवाना होना चाहता हूं ताकि जितना वक्त बचाय जा सके इसे बचा लिया जाए करना परीदी ने का मेशिन पड़के आप दोनों को ही अपने साल जाएंगे कैपटन हमीड ने चुंकर कहा मैं तुमय कासिम कस्वा का अफरास ने का नहीं कह रहा हूं नाौंसे इस करना परीदी ने मुस्करा कहा वो तो मैं भी जानता हूं ल तो फिर एक साथी का और अजाफा कर ले इसके होने से हमारी फोर्स की ताकत में कई गुना जाफा हो जाएगा क्योंकि वो आर्मी कहलाता है और मैं इसके होते हुए किसी बड़ी आर्मी के जूरत में भी नहीं पड़ेगी कैपटन हमीद ने का तो शेयतारिक साहिब के बात कर ठीक है बड़े बाई तुम अपनी ही चूंच खुली रिखो मुझे कोई इतरास नहीं है इम्रान ने सहम कर कहा तो कैपटन हमीद इसे गूर से देखने लगा ठीक है मैं तारिक साहिब से भी कह देता हूँ अगर वह मस्रूफ ना हुए तो वह भी आजएंगे करना फीदी कैपटन हमीद उटकर खड़ा हुआ अरे अरे करने साहिब ने कहा और तुम वाकी चल दी इस उटते देखर इम्रान ने कहा तो क्या करूं कि यहां बैटके मैं अपने दोस्त को बुका मरने के लिए बैटना रहने दूं तुम तो ही सदा के हो कंजूस कैपटन हमीद ने जल कासिम ने बैटना ने कहा और तुम ने जल्दी है तो जाओ कोई बात नहीं है करने साहिब कपतान साहिब से अमेरिकर तुम्हारा हिस्सा खा रहेंगे अम्राने मुस्का आते वे का स्वाल ही पैता नहीं होता साले कि मैं मुर्ग मसल्ना बर्यानी कोफते और सीख खबाब ख कोई बात नहीं जो कुछ आ रहा है इसका भी आपको ही देना इसके लिए आपको अपनी जेब में हार डाने की जहमत नहीं पड़े क्योंकि आपकी जेब में मैं आपकी जेब में से आपका फूला हुआ बट्वा निकाल लिया था पहले इम्रा ने मुस्का कहा तो कप्टन में भी बड़े बुखलाई वा अंदाज में अपनी जेब देखना शुरू हो गए जिससे वाकी इम्रा ने उसका वालट उसकी जेब से निकाल लिया हूँ वाकी रंग के एक हैलीकॉप्टर समुंदर के उपर इंताय तेदी से उड़ता चला जा रहा था हैलीकॉप्टर मे साथ उसकी टॉप लेड़ी एजन्ट थी जिसका नाम और तो और कुछ था लेकिन वह रेड़ कोब्रा एजनसी में लेड़ी सनेक के नाम से मिशूर थी और सब इसे लेड़ी सनेक ही कहते थी इन्हें समुंदर पर सफ़र करते वे एक घंटे से ज्यादा वक्त गुदर चु क्या करने ब्राउन ने कहा नहीं है ऐसी कोई बात नहीं है तुमने मुझे साथ दी और चाना की निकल पड़े हो और ये भी नहीं बताए कि हमें जाना कहा है इसले पोच्छी हूं आखरी हमारी मन्जी कौन सी है लेड़ी सनेक ने कहा हाँ अब अपनी मन्जी के तरफ ही जा कहा अगर इसमें कोई शक होता तो तुम इस तरह मेरे साथ ना जारी ही होती करना ब्राउन ने मुझे कर कहा समझ गयी तुम इस वकत मूड में है नहीं हो इसलिए मुझे से इस अंदास में बात कर रहे हो लेड़ी सनेक ने तुम जाती हो कि जब किसी काम के ले जाता हूं त किसी और तरफ नहीं होती और रही मैं कुछ और सोचता हूं करना ब्राउन करक्त लाइजर में कहा तो लेड़ी सनेक मुझ बनाती हुए सीट के पुसर टेक लगा कर बैड़ इसमें सकती से अपना मुझ बंद कर लिया था जिसे वह करना ब्राउन से बात ही नहीं करें कि उस दुसी अपना ब्राउन जितता पुर्भर क ऐस मुझ तो दूसर उवर करना मुझ जा सि एब नाम करता हूं च्रूरत कर शब्र बड़े में तो मेरे नहीं करो मैं Ж Canco पहुंच जो कूँ और करना ब्राउन ने करक्त लेज़ में कहा यह सर आफ फिकर ना करें अभी सारी रास्ते क्लियर करा देता हूं सीची में दाखिल होने में आपको की प्राब्लम नहीं होगी और मैंचर गॉस्टर ने कहा ओके मैं एक घंटे तक सीची पहुंच जाओंगा और करना ब्राउन ने कहा और उसने राप्ता मुनकता कर देगी यह सीची क्या है तुमने इसका पहले तो कभी जिकर नहीं किया लेड़ी स्नेक जो खामोशी से ट्रांस्मीटर पर होने वाली बाते सुन रही थी ने हैरल बहरे लेज़ में कहा वहां जाकर खुद ही अपनी जाकना शुरू कर देती तो कभी सीची पूर से टेक लगा कर आँके मुद देती एक गंटेवा लेडी स्नेक ने समुन्दर में देखा तो वह वंड़ी सक्रीन से सामने नजर आने वाले एक बहरी बेड़े को देखकर बुरी तरह से चुंग परी समुन्दर में एक बहुत रंड्य बनाया हुआ था और इसके बड़े बड़े और उंचे उंचे मस्तूलों पर डिश एंटीना भी लगे हुए डिश एंटीना भी बड़ी तदात में थे जिनके रुखमती सिंतों की तरफ दिखाई दे रहे थे और इन में चंद एले भी मजूद थे जो बकाइदा म इंस्ट्रक्शन दी जाती थी बेड़े पर सफएद रंगे लिबास पहने बेशमार अफराद गुमते फिर रहे थे और इन सबके लिबासों पर सीने और कमर पर सियार रंग का मास्क का आदा हिसा बना हुआ था जिसके नीचे एच एफ लिखा हुए साफ दिखाई दे रहा था जो यकीन इस बेहरी बेहरे का नाम था बेहरी बेड़े की लंबाई चुड़ाई की कितनी गुना मीटर थी और वहां का महौल देखर वाकि ऐसा लग रहा था जैसे इस बेड़े में वाकि एक अलग शहर ही बसा हुआ हो शहर भी इतना बड़ा जिसमें हर चीज समोधी हैलीकॉप्टर आइसे आइसे हैलीपेट की दर्व बढ़ता जा रहा था और फिर हैलीपेट лож च्रही हेलीकॉप्टर को नीच्छा आते कर चंद अफ़राद दोड़ते ले इस दरफ आ गए जैसे हैलीकॉप्टर अफरा करणने प्राउन ने कानों से हेड़़फ। 2022 रख और हेली कॉप्टर का दर्वाजा खुलकर उचलकर बाहिर आ गया उसे लेडी सनेक को भी इचारा किया तो वो भी हेली कॉप्टर का दर्वाजा खुलकर बाहिर आ गया करनल ब्राउन रुका हुआ था जैसे ही लेडी सनेक बाहिर रह उसने उसे साथ रिया और सामने खड़े अफराद के तरह बढ़ा तो शायद उनके इस्तक्बाल के लिए आए थे करने ब्राउन को अपने तरह बढ़ते देकर इन अफराद की एरियां बहज उठी और उन्होंने करने ब्राउन को सल्यूट करना शुरू कर दिया हेलो सर मैं हाफ फेस की सी सिटी का सिक्योर्टी इंचार्ज मेनजर गॉस्टर हूँ मैं आपको सी सिटी से वैलकम करता हूँ एक उधे उमर ने आगे बढ़ते वे कहा तो करने ब्राउन ने उसे हाथ मिलाया और फिर वो अपने साथ आये हुए अफराद करने ब्राउन से तारुफ करवाने लगा जिसे करने ब्राउन ने फर्द अफराद हाथ मिलाया था ये मेरी साथी कैप्टर मारिया है रेड कोब्रा ने ये लेडी सनैक के नाम से मशूर है करने ब्राउन ने उनका लेडी स्नेक से मतारुफ करवाते हुए कहा खुशी हुई आप से मिलकर आपका बहुत नाम सुना है मैं जग उस्टर ने लेडी स्नेक से हाथ मिलाते हुए कहा उसलमे करने ब्राउन की जेब में मुझूद ट्रांस्मीटर की सीटी की आवास अबरी तो वो बेक्तिया चुंग पड़ा एक मिनिट में अभी आता हूं करने ब्राउन ने कहा तो उस सबने इस बात में सरहिला दिया और करने ब्राउन जेब से जदीज साक का लांग रेंज ट्रांस्मीटर निकालता हुआ सैट में चला गया जहां कोई मजूद नहीं था उसने साइड में जाकर ट्रांस्मीटर आउन कर लिया करनर ब्राउन अटेंडिंग जू ओवर करनर ब्राउन ट्रांस्मीटर का बटन प्रेस करते हुए क्या तुम सी सिटी पहुंच गई हो ओवर रड़ कोबरा ने इस हंदास में कहा येस ग्रॉण्ड मास्टर मैं इस वकट सी सिटी में ही मजूद हूँ और करनर ब्राउन ने कहा मुझे मालुम हुआ है कि तुम सी सिटी में लेडी एजन्ट लेडी स्नेक को भी साथ ले आए हो ओवर रड़ कोबरा ने कहा मैं लेडी सनेक को अपने साथ लाया हूँ ओवर करना ब्राउने जराब दे की हूँ मुझे इसकी वज़ा बताओ मैं तुम्हें सकते से हदाया देती किसी सिटी के बार में तुम एजन्सी के किसी भी एजन्स को नहीं बताओगे पिर तो मेरी अज़ात के बगार लेडी सनेक को यहां क्यों लाए हो बोलो ओवर रेड कोबरा ने चीक तुम यह वाज में का ग्रॉंड मॉस्टर में लेडी सनेक को से सिटी की हिफाज़त के लिए लाया हूँ ओवर करना बराउने एथमाद वरे लहज़ में का हिफाज़त के लिए क्या मतलब क्यासी सिटी में हिफाज़त ने इताजमात की कमी थी ओवर रेड कोबरा ने इस तरह इंताए खुसीले लहज़ में कहा नो ग्रॉंड मॉस्टर सी सिटी पर हिफाज़त के फूल प्रूफ इंताबात है लेकिन यहां का इंचारज मेंजर गॉस्टर है और मेंजर गॉस्टर में नजी काबल एतबार और जिम्हदार इंचारज नहीं है इसे मैंने इसे हटाने और इसके जग़ा सीक्यूर्टी इंचार लेडी सनेक को बनाने का फैसला किया है तुम कैसे कह सकते हो कि मैंजर गॉस्टर गया जिम्हदारा और नाकाबल एतबार है और गॉस्टर कोबरा ने फंकारते हुए कहा उसके बारे मुझे सी सिटी से रिपोर्ट्स मिली थी कि नशे में दूट मेजर गॉस्टर वहां पहुंचाता है और वहां मुझूद लेडिर वर्कस को भी परिशान करता है और सबसे आहिम बात है कि मेजर गॉस्टर आया दिन स्पेशल हेलिकॉप्टर लेकर क्रीमे चला जाता है और कई के दिन लोड कर नहीं आता लेकिन चुक्के बनुश्य में दूटा इसलिए लोगों ने इसकी बात वे जादा दिल्चस्पी नहीं ली मुझे जब इन बातों सब का इल्म हुआ तो मैंने पोई तोपर मेंजर गास्टर को बरतरफ करने का सोच लिया और इसी मकसद के लिए मैं लेडी स्नेक को यहां लाया था ताकि मैं मेंजर गास्टर के बरतरफ करके उसके जगा लेडी स्नेक को सी सिटी के स्कॉर्टी का इंचार्ज बना दू और आप लेडी स्नेक के इस लाहिदों से वाकिप है वो मेज़र गास्टर से कहीं बढ़कर सीजी सीटी की अपादत कर सकती है ओवर करनर ब्राउड ने मुसल से बोलते हुए कहा मेज़र गास्टर इस कदर खर जिमेदारी का मजाहरा कर रहा था अगर किसने उसकी बातों का नोटिस ने लिया होता तो जानते हो क्या होगा ओवर रेड कोबरा ने गुस्से से चीकते हुए कहा येस मॉस्टर जानता हूँ हमने सीटी और ब्लैक फिस का रास किसी दुनिया से साच दूने चुपा रखा है मिचे गॉस्टर रेड कोबरा का जहीन और इंताय मंजा हुआ एज़न्ट है उसने रेड कोबरा के मफादात के लिए बहुत कुछ किया है लेकिन अपने जाने उसे क्या हो क्या है आप इजाद़ दे तो मैं इससे बात करता हूँ कर्णर ब्राउन ने कहा नहीं, जिब इसके बारे में एतना सबकुछ पता चल चल चुका है तो इससे बात करने की कोई ज़ूरत नहीं है इसे पुरुंग गुली मार दो और इस के लास मुंदर में फैंक दो ऐसे लोगों को रेड कोबरा में कोई जगा नहीं है औरेड़ कोबरा ने फंकार टेए लाज़ में एक्षु है उवर करिंडर गोस्टर ने जिमृतल अ क्या है इम्राइं और कर्णर फायर्ड गोपराट गोर्याई है, गुस्यों क्या है है तो उनके इस देडित का रुख पलट दिया है ग्रांड मास्टर जो वहाफ फेस के लिए करते फिर रहे थे उसके लिए मुझे प्लानी करनी पड़ी थी लेकिन मैं अपने इस मकसल में कामजाब हो गया हूँ कि इमरान करना फ्रीदी जैसे जहीन एजेंटों को इस बात कर जिकें दिलाने में कामज की जा रही है इसके दो जजाय में से हैं जिसमें से एक जजीरा कौरांडर दुसर जजीरा हवान मुझे माचूं के मालूम था कि इमरान और करना फ्रीदी हाफिस का रास जाने के लिए इन जजाय के तरफ दोड़े चले जाएंगे इसने मैंने फूर्ट पर रेड कोब्रा क जूट का मिला जूला रापत मिलाते हुए रेड कोब्रा को करनल फ्रीदी और इमरान के लाकत के बारें तफसीर देते हुए बताया हुए क्या तम्हें यकिन है कि वह दोनु तुमारी गेम में आ जाएंगे और इन जजाय पर जाने के मजबूर हो जाएंगे रेड कोब्रा जहां से काफ्रिस्तन पक्षास में पूरी दुनिया के मुस्मानों को एक सथालाग किया जासकता है और करनल ब्राउन ने का नितुम्हें जानत पर यकिन है तुम जो बीग प्रोग्राम बनाते हो वह सौलिड भी होता है मुफिड भी ओवर रेड कोब्रा ने का यूस करो और इसकी जगा लेडी स्नेक की ताइनात करो जो अब इम्रान और करनफीदी के हिलाकत की कोई ख़बर मिले तो इससे मुझे भी अगा करना ओवर रेड कोपरा ने कहा ये ज़िए ग्रांड मास्टर आप फिकर ना करें इम्रान और करना फ्रीदी की ख़बर सब से पहले मे आपको ही दूँगा, ओवर करना ब्राउन ने इस इंदास में कहा, गुर्शयो, आपको अपना काम करो, ओवर एंड और रैड कोब्रा ने कहा, और रब्ता मुनकता कर देए, रब्ता मुनकता होते ही, करना ब्राउन एक तवी जांस दीए, ट्रांस्मिटर ओफ करके, जे में और फिर वो बढ़ता चलाए गया जिस दो लेडी स्नेक और मेरऌ गॉस्टर था, किसी की काल थी, लेडी स्नेक ने इसे इतनी तरफ देख कर काँ, ग्रांड मास्टर के जिए करना ब्राउन के दाज्प बढ़िस्नेक और पहली लेड़् Deaf kulli कर यuaकर ग्राज्णस में कहा करने ब्राउन के तो यह से मेजर कोस्टर ने का तो वह सुपर हुआ कर तेजी से एक तरफ भागता चला गया कुछ दिबात वह वापस आया तो उसके हाथ में एक जदीद कारलेस माइक था इसने माइक लाकर मैजर को ने बड़े अदब से माइक करने ब्राउन के तरफ बढ़ क्या है और इसका लिंग सीज सीटी के हर हिस्से में मजूद स्पीकर से हो चुका है लेडीज एंड जेंटलमेंस मैं रेड कोब्रे जंसी का चीफ करने ब्राउन आपसे मुखाइब हूँ करने ब्राउन ने माइक अपने मुग के करीब करते हुए इंटरी क्लेचे में कहा त उसके आवास बेरी बेड़े के हर हिस्से में गुंजा शुरू हो गई थी और इसके आवास सुनकर ना सिर्फ डेक पर मजूद अफराद बलके बेड़े के हर हिस्से मुझूद अफराद भी इसके तरफ मतवज़ा होगे आज मैं खासुसी तूर पर सी सिटी का जैसा लेनी के लिए आया हूँ मुझे रेड कोबरा के ग्राद मास्टर ने सी सिटी की में चंद बनियादी तबदिली का हुकम दिया है जिसके लिए मैं आज आज आप सबकी तबच्छा का मबज़ूल हूँ करना ब्राउन ने कहा मैजर गास्टर समेड डेक पर मुझे तूमाम अफ्राक करना ब्राउन की जानब इस तफ़ा में नजों से देख रहे थे कि नजाने वो ग्राउन मास्टर की तरफ से क्या एलान करने वाला है में बाकी तबदीलों की बात दो बात करूँए लेकिन सबसे पहले में एक एहम तबिछ की आफ़ करऊ सकृति obtainा इक करना ब्रान ने मेजर ग्यास्टर की तरफ देखते हुए सप्लेघिमेगा का ेजी जीμिजी आप क्या कह настолько है? मेजर गॉस्टर ने बुखलाए विलेज़ में कहा यू शड़ाम नॉंसेंस अब मेरी बात मुकमल नहीं हुई है और जब तक मेरी बात मुकूरी ना हो जाए इस वक्त तक दर्यामी किसी को बोने की ज़त नहीं है मेजर गॉस्टर को बड़े लेंदाज में करी कदम पीचे हड़ गया में इतलायत के मेजर गॉस्टर सीजियर टी में सबके हरासा करने के जाज़त हर वकत अजयाशी के लिए अपने कविन पड़ा रहता है और इसका दिल जब चाहता है सीजियर गॉस्टर के कोवानीन पशेपुछ डाल कर हेलिकॉप्टर लेकर अक्री में चला जाता है और इसके वापसी कभी कोई स्कैजूल नहीं होता इससे बातों से सीजियर और हाफ एसके कास को श्यदी नुक्सा पहुंच सकता है इससे ग्रॉंट मास्टर डेड गोबरा ने मुझे मेजर कास्टर के खलाफ फॉरी अक्शन लेने का हुकम दिया और मेजर कास्टर के डैथ वररंट जारी कर दिया है इसके चाहरे पर मौत कासा खौफतारी हो गया था इतर अधर देक रहा था कि जैसे वह फरार का कोई रास्ता ढूंड रहा हो ग्राउंड मास्टर मेजर कास्टर के तरफ रेड कोबरा के लेड़ी एजन्ट लेड़ी सनेक को सी सिटी और हाफ इसका सेक्रिटी इंजान मकमर करने का हुकम दिया है जो रेड कोबरा एजन्सी की आर्सी टू है आज के बाद से सी सिटी और हाफ इसके कान चीफ सेक्योर्टी के तुपर लेडी सनेक और इसी के साथ देंगे जैसा मेजर गॉस्टर का देते थे लेडी सनेक सी सिटी और हाफ इसकी देख बाल करने के साथ आप सब के टॉप सीक्रिट का भी बंदबस करेगा और इसके उठाय बास रहां रहे थे और वो सब तालिम बजाने शुरू हो गए थे ग्रांड मास्टर ने जूंके मेजर गॉस्ट्रो के देथ वरंड जारी कर दिया थे और सिसिटी के चीफ सेक्यूर्टी इंचार्ज लेडी सनेक को बताए गया था कि इसक्यूर चीफ सेक्यूर्टी ऑफिसर लेडी सनेक को हकम दिया था कि इसी वक्त मेजर गॉस्ट्रो को गिरफतार करें और इसे गौली मार्केस के लार समंदर में फैंक दे करने ब्राउन ने कहा तो मेजर गॉस्ट्रो ने बोख़़ा कर लेडी सनेक की तरफ देखा और दूसरे लम्हें वह पलटकर एक तरफ भा मेजर गॉस्ट्रो के सामने पैरों की बल खड़ी हो गई लेडी सनेक इस तरह अपने सामने आते देखकर मेजर गॉस्ट्र तरटक गया थो उसने पलटकर भागने की कोशिच के लेकिन उसी नहीं लेडी सनेक कुछी और इसकी फ्लाइंग की पुरी कुबा से मुटते वे मे पैलों के बल गरता चला गया इससे पहले कि उटता लेडी सनेक बिजरी किसी तेजी से उसके सर पर पहुंच के लेडी सनेक नागिन है मेजर गॉस्ट्र नागिन अपने शिकार पर किसी भी तोर पर बच निकलने के लिए मुखा नहीं लेडी सनेक रुटते हुए मेजर की तरह बढ़ाती लेडी स्नेक ने रिवालवर के लिए मेजर गॉस्टर के तरफ देखा और जुजबीन पर लपटा इस के लिए तरफ मरतम भरी नजरों से देख रहा था मुझे छोड़ तो लेडी स्नेक मैं यहां से चला जाओंगा मैं चीफ से बात करता हूं मुझे मत मार मेजर गॉस्टर ने लेडी स्नेक को रिवालवर के नाल अपने तरफ करते देखा है तो हाथ आगे बढ़ते हुए इंताई खौब बरे लहचे में का अगर लेडी स्नेक ने इस पर गोल्यां चलाएं तो वह गोल्यां अपने हाथों पर रोक लेगा सोरी मेजर गॉस्टर मे चाक इतना हो गया इसी के साथ हम अक्तिताम करते हैं अपने नावल के तीसरे हिसे का वीडियो चलेगे तो लाइक कर दें मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक के लिए अलाहाफिस